तो दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं, ये जो इंडियन पोस्ट ऑफिस यानी कि भारतीय डाक विभाग की ओर से नई भर्ती आ रही है, इसका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, आप नोटिफिकेशन नंबर भी देख सकते हैं दो दो हज़ार बाईस, यानी कि इसका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है जे भी Indian post office recruitment department की ओर से निकाल दिया गया है इस भर्ती के लिए। साथ में आप ऑफिशियल नोटिफिकेशन में देख सकते हैं जो आपको वैकेंसी मिलेगी इस भर्ती में, वो मिलेगी postal assistant and sorting assistant की vacancy, postman and mail guard की वैकेंसी। इसके बाद आपको मल्टीटास्किंग स्टाफ यानी कि एमटीएस की भी काफ़ी सारी वैकेंसी आपको मिलेगी इस भर्ती में। जय हिंद दोस्तों, स्वागत आपका हमारे यूट्यूब चैनल न्यू sarkari jobs में। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे ये जो भारतीय डाक विभाग यानी कि इंडियन पोस्ट ऑफिस में नई भर्ती आ रही है, इसकी वैकेंसी की डिटेल्स के बारे में, किस भर्ती में आपको कितनी वैकेंसी देखने के लिए मिलेगी, कौन कौन सी पोस्ट्स आपको इस भर्ती में देखने के लिए मिलेगी, टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी की अगर हम बात करें जो इंडियन पोस्ट ऑफिस डिपार्टमेंट की ओर से निकाली गई है इस भर्ती के लिए, वो निकाली गई है टोटल पंद्रह हज़ार से ज़्यादा वैकेंसी। इसके बाद इसमें एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में अगर हम बात करें तो आपके पास कम से कम दसवीं या फिर बारहवीं पास की मार्कशीट होनी चाहिए अगर आप इस भर्ती में अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना चाहते हैं। तो अगर आपके पास दसवीं या फिर बारहवीं पास की मार्कशीट है तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। आप इस भर्ती में अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं। ये जो भर्ती आ रही है ये पूरे भारत के लिए सीधी भर्ती आ रही है, चाहे आप भारत के किसी भी राज्य से बिलोंग करते हैं, आप इस पर अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर पाएंगे। इन सब चीज़ों के बारे में डिटेल में हम इस वीडियो में बात करेंगे, लेकिन ये बताने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे यूट्यूब चैनल न्यू sarkari jobs को, जॉब्स के रिलेटेड लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाने के लिए। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं ये जो इंडियन पोस्ट ऑफिस यानी कि भारतीय डाक विभाग में नई भर्ती आ रही है, इसकी वैकेंसी की डिटेल्स के बारे में, किस भर्ती में आपको कौन-कौन सी पोस्ट्स देखने के लिए मिलेगी एंड किस पोस्टर्स के लिए आपको कितनी वैकेंसी इस भर्ती में देखने के लिए मिलेगी। तो इसमें आपको postal assistant and sorting assistant की टोटल 4450 वैकेंसी मिलेगी। इसमें आपको पोस्टमैन एंड मेल गार्ड की टोटल 5270 वैकेंसी देखने के लिए मिलेगी। मल्टीटास्किंग स्टाफ यानी कि एमटीएस की आपको टोटल 6080 वैकेंसी देखने के लिए मिलेगी। और टोटल वैकेंसी की अगर हम बात करें जो इंडियन पोस्ट ऑफिस यानी कि भारतीय डाक विभाग की ओर से निकाली गई है इस भर्ती के लिए, वो निकाली गई है टोटल 15,800 वैकेंसी। तो ये बात होगी वैकेंसी की डिटेल्स के बारे में। इसके बाद हम बात कर लेते हैं मंथली सैलरी के बारे में कि अगर आपका इस भर्ती में सिलेक्शन हो जाता है तो जो मंथली सैलरी आपको दी जाएगी इस जॉब में वो कितनी दी जाएगी। तो postal assistant and sorting assistant में जो आपको मंथली सैलरी मिलेगी वो मिलेगी 25,500 से लेकर 81,100 तक मंथली सैलरी आपको दी जाएगी।
इसके बाद पोस्टमैन एंड मेल गार्ड के लिए आपको टोटल इक्कीस हज़ार सात सौ से लेकर उनहत्तर हज़ार एक सौ तक मंथली सैलरी दी जाएगी। एंड लास्ट में अगर हम बात करें मल्टीटास्किंग स्टाफ के बारे में तो एमटीएस में जो आपको मंथली सैलरी दी जाएगी वो दी जाएगी अट्ठारह हज़ार से लेकर छप्पन हज़ार नौ सौ तक आपको मंथली सैलरी दी जाएगी इस जॉब में। तो ये बात होगी मंथली सैलरी के बारे में। इसके बाद हम बात कर लेते हैं एज लिमिट क्राइटेरिया के बारे में कि अगर आप इस भर्ती में अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना चाहते हैं देन आपकी मिनिमम एंड मैक्सिमम एज कितनी होनी चाहिए। अगर आप इस भर्ती में अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना चाहते हैं तो, तो मिनिमम एज की अगर हम बात करें तो वो होनी चाहिए कम से कम 18 साल और मैक्सिमम एज की अगर हम बात करें तो वो होनी चाहिए कम से कम 41 साल, यानी कि आपकी जो एज है वो 18 से 41 साल के बीच बीच में होनी चाहिए। वहीं पे कुछ कैंडिडेट्स के लिए जहां पर रिलैक्सेशन भी दी गई है, जैसा कि जो कैंडिडेट एससी या एसटी से बिलोंग करते हैं वो छियालीस साल तक इस भर्ती में अप्लाई कर पाएंगे। वही जो कैंडिडेट ओबीसी से बिलोंग करते हैं वो चौवालीस साल तक इस भर्ती में अप्लाई कर पाएंगे। तो ये बात होगी एज लिमिट क्राइटेरिया के बारे में। इसके बाद अगर हम बात करें कि अगर आपने हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं जॉब्स के रिलेटेड लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाने के लिए। लास्ट में हम बात कर लेते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में कि अगर आप इस भर्ती में अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना चाहते हैं देन आपके पास जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन होनी चाहिए वो कौन-कौन से एजुकेशन सर्टिफिकेट होने चाहिए आपके, अगर आपके इस भर्ती में एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना चाहते हैं। तो अगर आप मल्टीटास्किंग स्टाफ यानी कि एमटीएस में अप्लाई करना चाहते हैं देन आपके पास कम से कम दसवीं पास की मार्कशीट होनी चाहिए। इसके अलावा अगर आप postman and mail guard, postal assistant and sorting assistant इन सभी पोस्टर्स में अप्लाई करना चाहते हैं देन आपके पास कम से कम बारहवीं पास की मार्कशीट होनी चाहिए। तो ये बात होगी एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में कि आपके पास कौन-कौन से एजुकेशन सर्टिफिकेट होने चाहिए अगर आप इस भर्ती में अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना चाहते हैं तो। और फ्रेंड्स, अगर आपने जो हमारा टेलीग्राम चैनल है वो ज्वाइन नहीं किया हुआ तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करने का फायदा आपको ये होगा कि जो भी जॉब की न्यू नोटिफिकेशन आएगी उसकी लेटेस्ट अपडेट आपको सबसे पहले इसी चैनल पे मिल जाती है। सो जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए हमारे टेलीग्राम चैनल को, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोस्तों, इसके बाद हम बात कर लेते हैं सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में, किस भर्ती में जो सिलेक्शन किया जाएगा वो कैसे किया जाएगा एंड किस बेसिस पे किया जाएगा। तो सबसे पहले तो आपका इसमें रिटन एग्जाम होगा, उसके बाद आपकी फाइनल मेरिट लिस्ट निकाली जाएगी और अगर आपका फाइनल मेरिट लिस्ट में नाम आ जाता है देन लास्ट में आपके डॉक्यूमेंट्स की वेरिफिकेशन की जाएगी आपकी ज्वाइनिंग के लिए। तो इस तरह से इस भर्ती में कुछ सिलेक्शन किया जाएगा। इसके बाद हम बात कर लेते हैं इस भर्ती को लेकर कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में, किसके जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो लगना कब से स्टार्ट होंगे और लास्ट डेट क्या है एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने के लिए। स्टार्टिंग डेट की अगर हम बात करें तो वो है 8 मार्च 2022, यानी कि 8 मार्च से इसके जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो लगना स्टार्ट हो जाएंगे और जो लास्ट डेट है एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने के लिए वो है 7 अप्रैल 2022, यानी कि 7 अप्रैल तक इसके जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो फिल किए जाएंगे। तो ये बात होगी कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में। इसके बाद हम बात कर लेते हैं कि अगर आप एलिजिबल हैं और अप्लाई करना चाहते हैं इस भर्ती के लिए, देन आपके पास कौन कौन से एजुकेशन सर्टिफिकेट होना सबसे ज़रूरी है। तो सबसे पहले तो आपके पास अपना date of birth proof certificate होना चाहिए, जिसमें आपके पास कम से कम अपना आधार कार्ड जो कोई मार्कशीट होनी चाहिए जिसमें आपकी डेट ऑफ बर्थ मेंशन की गई हो। इसके बाद एजुकेशन सर्टिफिकेट में आपके पास कम से कम दसवीं पास की मार्कशीट होनी चाहिए। इसके अलावा अगर आपके पास कोई अदर क्वालिफिकेशन या एक्सपीरियंस है, आप वो भी अप्लाई कर सकते हैं एप्लीकेशन फॉर्म के साथ। इन सभी डॉक्यूमेंट्स के साथ साथ आपके पास अपना आधार कार्ड या फिर पैन कार्ड भी होना चाहिए एज आइडेंटिटी प्रूफ। और अगर आप एस सी, एस टी या ओबीसी से बिलोंग करते हैं देन आपके पास अपना कास्ट सर्टिफिकेट भी होना चाहिए। एंड साथ ही में आपके पास अपने चार पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ भी होने चाहिए लाइट कलर बैकग्राउंड में। तो अगर आपके पास जैसा भी डॉक्यूमेंट्स हैं तो आप सक्सेसफुली अप्लाई कर सकते हैं इस भर्ती के लिए। इसके बाद अगर हम बात करें एप्लीकेशन फॉर्म की फ़ीस के बारे में कि अगर आप इस भर्ती में अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना चाहते हैं देन आपकी जो एप्लीकेशन फॉर्म की फ़ीस लगेगी वो कितनी लगेगी। तो इस भर्ती के लिए जो अप्लाई मोड रहेगा वो रहेगा ऑनलाइन। आपके ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल किए जाएंगे। आप लास्ट डेट से पहले पहले अपना जो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म है वो फिल कर सकते हैं। एप्लीकेशन फॉर्म की फ़ीस के बारे में अगर हम बात करें तो अगर आप जनरल, ओबीसी या ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट्स हैं तो आपकी जो एप्लीकेशन फ़ीस लगेगी वो लगेगी चार सौ रुपये। वही अगर आप एस सी एस टी कैंडिडेट्स हैं तो आपकी जो एप्लीकेशन फ़ीस लगेगी एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने के लिए वो लगेगी तीन सौ पचास रुपये। तो ये बात होगी एप्लीकेशन फॉर्म की फ़ीस के बारे में। इसके बाद लास्ट में अगर हम बात करें कि अगर आप इस भर्ती के बारे में ज़्यादा जानना चाहते हैं, जैसा कि इस भर्ती का ऑफिशियल नोटिफिकेशन पाना चाहते हैं, इस भर्ती में अपना ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना चाहते हैं या फिर हमारा जॉब्स के रिलेटेड टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं, तो इन सभी का लिंक आपको हमारी वेबसाइट पे मिल जाएंगे। वेबसाइट का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहां से आके सब चेकआउट कर सकते हैं इस भर्ती के बारे में। और दोस्तों ये जो सीआरपीएफ की ओर से नई भर्ती आ रही है, अगर आपने जे वाली वीडियो नहीं देखी हुई तो आप जे वाली वीडियो भी देख सकते हैं। इसमें काफ़ी अच्छी सैलरी, लगभग सत्तर हज़ार के करीब आपको मंथली सैलरी दी जाएगी इस जॉब में, अगर आपका इस भर्ती में सिलेक्शन हो जाता है तो। इसमें एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में अगर हम बात करें तो आपके पास कम से कम दसवीं पास की मार्कशीट होनी चाहिए इस भर्ती के एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने के लिए। जो जो भर्ती आ रही है ऑल इंडिया के लिए सीधी भर्ती आ रही है, चाहे आप भारत के किसी भी राज्य से बिलोंग करते हैं, आप इस भी अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर पाएंगे। ज़्यादा जानकारी के लिए आप वो वाली वीडियो भी देख सकते हैं, उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।